नमस्कार, quick India channel में आपका स्वागत है। aaj ke is video me ham आपको बताने वाले हैं कि Hotspot Ka Qr code kaise nikalte हैं, तो इस वीडियो को देखते रहिए। तो चलिए शुरू करते हैं। तो Hotspot Ka Qr code निकालने के लिए, उसको किसी को देने के लिए आपको क्या करना है कि सबसे पहले आपको अपने फ़ोन में सेटिंग्स को ओपन करना है। ओपन करने के बाद आपको एक कनेक्शन एंड शेयरिंग का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको एक पर्सनल हॉटस्पॉट का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद ऊपर में आपको एक पर्सनल हॉटस्पॉट का ऑप्शन मिलेगा। अब आपको यहाँ पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ से यह जो ऑप्शन है यहाँ पर ऑन हो जाएगा। अब नीचे में आपको एक हॉटस्पॉट सेटिंग के बगल में यहाँ पर आपका पासवर्ड दिख जाएगा, यहाँ पर आपके mobile का नेम दिख जाएगा। अब यहाँ से अगर कोई भी कोई भी आपका वाईफाई यहाँ पे वह पासवर्ड डाल के लॉगिन नहीं करना चाहता है, उसको कनेक्ट नहीं करना चाहता है, तो उसको आप qr code दे सकते हैं, वह स्कैन करके वह आपका वाईफाई कनेक्ट कर सकता है। उसके लिए यहाँ पर क्यूआर का ऑप्शन दिया गया है, तो आपको यहाँ पे इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो क्यूआर है वो ओपन हो जाएगा। अब यहाँ से वह जैसे ही इसको स्कैन करेगा तो वह वाईफाई से आपका कनेक्ट हो जाएगा और यहाँ पर वह डाटा यूज कर पाएगा और यहाँ पर आपका पासवर्ड भी दिख जाएगा। तो इस तरह से आप अपने Hotspot Ka Qr code निकाल सकते हैं। धन्यवाद।